हेलो एवरीवन, आज हम लोग इस वीडियो में Accountant के लिए आज का जो interview question जो पूछा गया है वो हम लोग आज इस वीडियो में लेकर आए हैं। और यहाँ पे हम लोग के पास 10 ही question उपलब्ध हो पाया है, तो इसी 10 question को हम लोग इस वीडियो में आप लोग को उपलब्ध कराएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला question जो पूछा गया, जो अपना सेल्फ इंट्रोडक्शन दीजिए। अब ये जो एक नंबर का जो question है सेल्फ इंट्रोडक्शन, ये लगभग स्टूडेंट से पूछा जा रहा है, तो इसका जो है आप लोग अच्छे से प्रिपरेशन कर लीजिएगा। अब दूसरे नंबर में क्या पूछा गया, Accountant ब्लॉक लेवल के तौर पर आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या-क्या होगी। तो ये इम्पोर्टेंट question है। तो इसके बारे में हम लोग पहले जो एक वीडियो बनाए थे आप लोगों के लिए, Accountant के लिए जो question उपलब्ध कराए थे, उस समय इसकी जानकारी आप लोग को दिए थे और ये question जो है यहाँ पे आ गया है। तो ये question जो है इम्पोर्टेंट है, इस question को रिपीट भी किया जा सकता है। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट question पे। अब यहाँ पे नेक्स्ट में क्या पूछा गया है, 3 नंबर में BPIU का फुल फॉर्म यहाँ पे पूछा गया है उनसे। तो BPIU का फुल फॉर्म जो है ये यहाँ पे पूछा गया है। तो आप लोग फुल फॉर्म कुछ देख लीजिएगा, और हम आप लोग को कुछ फुल फॉर्म जो है आप लोग को उपलब्ध करा रहे हैं जीविका से संबंधित ही, तो आप लोग उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। तो यहाँ पे देख रहे हैं संक्षिप्त शब्दावली, तो यहीं से आपका ये जो question था पूछा गया है। देखिए कहाँ है इसकी जानकारी दिया हुआ, BPIU, इसी का फुल फॉर्म जो है यहाँ पे पूछा गया था। अब यहाँ पे ये आपका हिंदी में दिया हुआ है और ये जो है इंग्लिश में दिया हुआ है, इंग्लिश को ही हिंदी में लिखा हुआ है। अब जो है आप लोग इसका जो है, तो आप लोग जो है इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जितने भी फुल फॉर्म है, और हो सके तो इसको एक बार रीड ज़रूर कर लीजिएगा, ये इम्पोर्टेंट है। यहाँ से question पूछा गया है तो हो सकता है आपसे भी question इसमें से पूछ लिया जाए, तो इसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले लीजिए। तो अब हम लोग चलते हैं फिर question पे। अब यहाँ पे 4 नंबर में जो पूछा गया question है, अपने पिछले जॉब के बारे में बताइए। उनसे ये question पूछा गया है, अपने पिछले जॉब के बारे में बताइए। तो अब हम लोग नेक्स्ट question को देखते हैं। अब यहाँ पे 5 नंबर में क्या पूछा गया था वो देख लीजिए, आपका वीकनेस क्या है, आपकी कमजोरी क्या है, उसके बारे में यहाँ पे उनसे पूछा गया। तो इस question को भी हम लोग जो है Accountant के लिए जो वीडियो बनाए थे, 10 question जो हम लोग आप लोग को उपलब्ध कराए थे, उसमें इसकी जानकारी हम लोग दे चुके हैं। तो आप लोग हो सके तो एक बार उस वीडियो को भी आप लोग देख लीजिएगा। अब छठे नंबर पर क्या पूछा गया, जीविका परियोजना का मुख्य उद्देश्य क्या है। ये भी इम्पोर्टेंट question है, ये रिपीट हो सकता है।
अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं क्या पूछा गया है। अब यहाँ पे सात नंबर में क्या पूछा गया है, दो क्वेश्चन रिज्यूम से उनसे पूछा गया। एक क्वेश्चन हॉबी से पूछा गया, क्रिकेट खेल से संबंधित था, वो हॉबी में क्रिकेट खेल दे चुके थे इसलिए वहाँ क्रिकेट से उनसे एक क्वेश्चन पूछा गया। अब आठवें नंबर में दूसरा क्वेश्चन जो उनसे पूछा गया, एक्स्ट्रा क्वालिफिकेशन वहाँ पे वो रिज्यूम में दिए हुए थे, वहाँ से एक क्वेश्चन जो है उनसे पूछा गया। तो यहाँ पे देखा जा रहा है जो रिज्यूम से जो है क्वेश्चन पूछा जा रहा है, तो आप लोग अपने रिज्यूम में जो हॉबी दिए होंगे और जो एक्स्ट्रा नॉलेज अगर दिए होंगे तो उसकी जानकारी जो है आपके पास अच्छी तरह से होना चाहिए। यहाँ पे इससे क्वेश्चन जो है पूछा जा रहा है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं क्या पूछा गया है। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन में नौ नंबर में क्या पूछा गया है उसको देखिए, बिहार सरकार की जल जीवन हरियाली अभियान के बारे में कुछ बताइए। अब यहाँ पे ये क्वेश्चन पूछने का सीधा मतलब जो है इनका जीविका दीदी से संबंधित है। जल जीवन हरियाली के तहत जो पौधा लगाया गया था अढ़ाई करोड़ के आसपास, तो वहाँ पे जीविका दीदी के द्वारा जो है बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाया गया है पौधा लगाने में। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का सीधा पूछने का मतलब वहीं पे जा रहा है। तो अब यहाँ पे जो है बिहार सरकार की योजनाओं से भी कुछ क्वेश्चन जो है आ रही है, तो आप लोग बिहार सरकार की योजना को देख लीजिएगा जो जीविका से संबंधित हो, तो वहाँ से आपका क्वेश्चन जो है आ सकता है। अब यहाँ पे दस नंबर का जो क्वेश्चन पूछा गया है उसको देख लीजिए, डबल एंट्री बुक कीपिंग क्या है, इसकी जो जानकारी है इसकी भी जानकारी हम लोग पहले दे चुके हैं। और इसकी जो जानकारी है आपका जिस समय वैकेंसी निकली थी उस समय एजुकेशन क्वालिफिकेशन जहाँ दिया हुआ था उसमें भी इसकी जानकारी दी हुई है, तो आप लोग जो है वहाँ पे भी आप लोग देख सकते हैं। तो यही दस क्वेश्चन आज हम लोग को उपलब्ध हो पाया है जो इस वीडियो में हम लोगों ने आप लोग को उपलब्ध कराया है। अब हम लोग कल जो आप लोग का इंटरव्यू होने वाला है उसमें जो क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो भी हम लोग को उपलब्ध हो पाएगी उसको कल शाम तक आप लोग को उपलब्ध कराएंगे। और ये सभी क्वेश्चन की जो जानकारी है एक बंधु के द्वारा दिया गया है, जो इंटरव्यू देकर आए हैं उन्हीं के द्वारा ये जानकारी दिया गया है। तो हम आशा करते हैं आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।